बादल सा गरजे हम, सावन सा बरसे हम, सूरज सा चमके हम, स्कूल चले हम, स्कूल चले हम।
गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे से होंगे अपने घर में। तो हमने ए बिग फैमिली शुरू किया था तो ये हमने ख़त्म कर दिया। आज हम करेंगे आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ठीक है। और मैंने कुछ क्वेश्चंस के आंसर यहाँ पे दिए दिए हैं आपको, और आपने क्या करना है, ये क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ने हैं और याद भी करने हैं। तो पहला क्वेश्चन हमें क्या बता रहा है, how many members are there in your family. हमने एक ए बिग फैमिली में एक, जिसका मतलब है ए बिग फैमिली का मतलब है एक बर, एक बड़ा परिवार। उसमें पहला क्वेश्चन हमने पढ़ा था कि how many members are there in your family, कि आपकी फैमिली में या तुम्हारी फैमिली में आ, कितने मेंबर्स हैं। तो वहाँ पर आपके एट मेंबर्स थे, क्योंकि जैसे कि आपका पारस और कुलदीप दो उनकी सिस्टर्स थी, अब उनके पेरेंट्स भी उनके साथ रहते थे और ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर भी उनके साथ ही रहते थे, तो वो सारे मिला के एट मेंबर्स हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, how many sisters do you have, name them, कि आ, आ, कितनी सिस्टर्स हैं आपकी, सिस्टर्स कितनी हैं, ठीक है, आ, आपकी सिस्टर कितनी है और उनके नाम भी बताने हैं। तो टू सिस्टर्स थी उनकी, आ, कीर्ति और वंशिका, ठीक है, दो सिस्टर्स थी जिनका नाम, एक का नाम कीर्ति था और दूसरा का नाम वंशिका था। क्वेश्चन नंबर थ्री है, how many brothers do you have, कि आपके कितने भाई हैं, तो नेम देम। तो उनके दो भाई थे, एक का नाम था पारस और दूसरे का नाम था कुलदीप, ठीक है। पारस और कुलदीप की दो बहनें थी, ठीक है, कीर्ति और वंशिका। उसके बाद आपका चौथा क्वेश्चन है, do your grandfather and grandmother live with you, कि जो तुम्हारे दादी माँ और दा, दा, दादी माँ और जो आपका दादाजी हैं वो आपके साथ रहते थे या रहते हैं। तो इसका आंसर है yes our grandfather and grandmother live with us, कि जी हाँ हमारे ग्रैंडफादर और ग्रैंडमदर, दादा और दादी हमारे साथ रहते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये क्वेश्चन और आंसर हैं, काफ़ी इजी क्वेश्चंस हैं और आपने क्या करना है, ये क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ने हैं और याद भी करने हैं, लर्न भी करना है इस चीज़ को, ठीक है। और मैंने यहाँ पे क्वेश्चन आंसर दोनों लिखे हुए हैं और आपने अच्छे से तैयार करना है इनको, ठीक है। और आप होमवर्क भी लिख कर मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर देना, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन, चार क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाए हैं और ये चार क्वेश्चन, चार के चार मुझे लिख कर मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर देना। और आपको कहीं प्रॉब्लम या डिफ़िकल्टी आती होगी तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप के व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज भी कर सकते हो या मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Thank you so much.